आर्याम, आर्याम, गुरुटे, मैं देपाली, देरदुन से, spirituality versus religion, मैंने दोनों बाठ आपके सुने, इसमें से मेरा एक सवाल है, कि अध्यात में इनसान कैसे आ सकता है, उसमें जैसा आपने बताया था, कि अध्यात में इनसान को अपने करवों के द्वारा आता है, पट इनीशल स्टेज एक नॉर्मल यूमिन बिंग के लिए क्या है? हमारे प्रियात्मन आम स्वस्तियस्तु आप सब के जीवन में सब कुछ शुब हो, अच्छा हो और जो भी चीज आपको प्रसंद रखती है, जो भी चीज आपको आनंद देती है जो भी चीज आपके लिए शुरेश कर रहे, जो भी चीज आपके लिए सुख कारक है उसका आपके जीवन में सदा सरवदा बुदेर है यह दिपाली का प्रशन है कि हम अध्यात्म को कैसे समझे और उन्होंने साथ-साथ यह भी कौट किया है कि मैं ज्यादे तर यह बोलता हूँ कि स्प्रिच्वेलिटी लीड्स तो अल थिंक्स स्प्रिच्वेलिटी लीड्स तो अल सक्सस और स्प्रिच्वेलिटी लीड्स तो अल रिलीज़न असल में जो धर्व है धर्म हाँ मारी भक्ती, समर्पन और प्रेम की मिट्टी में रोपा गया निश्ठा और भावनाओं का ऐसा बीज है जब वह पुष्पित होता है पल्लवित होता है अमकुरित होता है तो वो एक पद्दधी के रोप में एक धर्म के रोप में एक संप्रदाई के रोप में या एक पंथ के रोप में इस्थापित होता है लेकिन इस इस्थापित हो चुकने के बाद उस व्रिक्ष पर जब सदभावना के, सोहार्द के, समंजस्य के, इस्नहे के, मित्रता के, करुणा के, प्रेम के, सहायता के, सहयोग के, समंजस्य के, साधना के, समर्पन के, और परमात्मा के प्रती सच्चे अनुराग के, फूल खिलते हैं, तो उन खिले हुए पुश्पों से, जो सुगंद सुवासित होती है, मैं उसको अध्यात्म कहता हूँ, धार्मिक होना, बहुत आसान है, उससे भी बहुत आसान है, सांप्रदाईक होना, लेकिन आध्यात्मिक होना यह एक बड़ी बात है यह बहुत उंची बात है यह आपका अपने स्वत्त को अपने आपको इतने उंचे पायदान पर इस्थापित और इस्थित कर देना है जो प्राय असंभा होता है इसलिए धार्मिक गुरु तो बहुत हो जाते हैं धार्म के मानने वाले बहुत हो जाते हैं धार्म के अनुयाई बहुत हो जाते हैं धार्म के रास्ते पर चलने वाले अनुगामी बहुत हो जाते हैं लेकिन आध्यात्मिक कोई विल्ला ही होता है आध्यात्मिक है वो व्यक्ति जो परमात्मा के संपूर्ण अस्तित्यु के प्रति अनुग रहित है धन्यवाद से भरा है शिकायतों से नहीं भरा है जो होशपूर्वक है जो किसी गमले को रिक्त देखकर या किसी पोधे से सजा हुआ देखकर उसमें थूकने की कभी कल्पना भी नहीं करता बलकि ऐसी किसी मिट्टी ऐसी किसी स्थान को देखकर उसमें किसी बीज को रोपने का संकल्प और विचार जिसके हिर्दय और मन में आता है उसे भी मैं आध्यात्मिक कहता हूँ अब इस समय जो दुनिया में सिच्वेशन है आठ अपरेल आज चैत्र पूरिमा का दिन है जब मैं आपसे यह बात कर रहा हूँ और आज जो सनेरियों है पुरे विश्व में वो किम करतावे विमूर का है अब किम करतावे विमूर क्या है यह एक शब्द आता है अमारे भाषा शैली में भाषा विज्ञान में, भाषा के प्रचलन में जब किसी भी व्यक्ति को यह न सुझाई दे ये ना दिखाई दे कि उसके लिए सम्यक मार्क क्या है उसके लिए आसान रास्ता क्या है उसके लिए उचित और अनुचित क्या है वो अवस्था होती है कि मुकर्दवे विमूर की अभी पूरी दुनिया में जो बहुत ताकतवर है उनको भी कुछ पता नहीं है कि वो किस दिशा और किस दशा में जाने वाले हैं और जा रहे हैं जो अपना पुछ बढ़ी महाशक्तियां समझते थे उनको ये समझ आ गया है कि प्रकृति के सामने आप सदा सरवदा बोने ही थे और बोने ही रहेंगे अब ऐसे में जो हमारा वास्तु का नियम है कि सुर्य जहां से उदित होता है वहाँ अध्यात्म का अधिक प्रादुर भाव होता है नोर्थ इस्ट जो पूरे विश्व का है इन नोर्थ इस्ट में जो सुदूर वरती देश हैं उन्हें देशों में आफ़त आईगी तो उतने जादे लंबे समय नहीं रहेगी वहाँ विद्यमान अध्यात्मिक मूले इससे उसको अवरकम करेंगे देखे जापान अभी सुरक्षित है भारत में भी उतना डेमिस नहीं होता कुछ लोगों की अगर जो हम जो तकलीफी जमात है कुछ लोग है जिनको तकलीफ में ही रहना है उससे किसी धर्म का तालुक नहीं है वो हिंदूों में भी हो सकते हैं जो तकलीफ में रहते हैं और वो मुस्लिमों में भी हो सकते हैं जो तकलीफ में रहते हैं ये विचार की बात नहीं है, ये देशना की बात नहीं है, ये संसकार और सरोकार की बात नहीं है, ये व्यक्ति की बात है, और व्यक्ति की जब चलती है, तो चीजों को खराब करता है, तो जो तकलीफ में रहने वाले लोग हैं और दूसरों को तकलीफ बाटने वाले लोग है उनको आप छोड़ दे मैंने पहले भी एक पहले अपने डिस्कोर्स में इस बात का और लेख किया था कि इसमें लाकों लोग प्रभावित होंगे और हजारों जाने जाएंगी चुकि जिस कालखंड में जिस लोंगीट्यूट और लेटिट्यूट में जिस रेखांस और अक्षांस में इस बीमारी का जन्म हुआ है वो समय लेगी हमारी गणनाओं के अनुसार तो ये बीमारी सेप्टेंबर में जन्म ली होगी चीन में लेकिन ये शनाक्त होते होते नमंबर आया और डिकलेर नोंने दिसंबर में की और अब चल रहा है अप्रेल यानि साथ महीने से चीन इस बीमारी से जूझ रहा है और अभी हमाँ फिर से कुछ नई वाइरस जैजम ने कहा थे कि नई बीमारी या नई वाइरस आने के संभाव ना है असल में लाखों करोडों साल से हिमाले के सुदूर वर्तिक शेत्रों में हिमाले की गहनतम उचाईयों में जो बहुत सारे जिवाश में और ऐसे किटानों ऐसे विशानों ऐसे बैक्टिरियाज जो लाखों साल से दबे पड़े हैं वो प्रत्वी का जो हम तापमान बढ़ा रहे हैं जो ग्लेश्यर पिघल रहे हैं उससे बह करके वो धर्ती पर ही आने हैं और उनसे मामार्यार इस तरह की प्रॉब्लम्स फैलती ही फैलती है यह होना ही होना होता है अब ऐसी सिच्वेशन में जीवन और ब्रत्यूद किसी भी व्यक्ति का वास्तिक आकलन तब होता है जब वो किसी भी परिशानी में या किसी भी विपत्ती में या किसी भी विपदा में ऐसी इस्थिती में आकर के खड़ा हो जाए जहां उसके जीवन और मरण का प्रशन हो तो कमोबेशम ऐसी ही इस्थिती में खड़ेगे जिस व्यक्ति का संकल, जिस व्यक्ति का चरित्र, जिस व्यक्ति का विचार, जिस व्यक्ति का आचार, जिस व्यक्ति का कार्यकलाब, जिस व्यक्ति की भाषा शेली, जिस व्यक्ति की वोकेबलरी, जिस व्यक्ति का वाक्य विन्यास, जिस व्यक्ति के शब्दों का छेयन में है और एक शुचिता और शुबता लिए हुए है तो व्यक्ति आध्यात्मिक है और जिसका नहीं है वो गैराध्यात्मिक है नरेंद्र मोदी जैसे व्यक्ति का इस कालखंड में भारत का प्रधान मंत्री होना यह यहां हजारों साल से की जा रही विश्य मुनियों की तपस्याओं का सुफल है बहुत से लोगों को मेरे इस बात से परिशानी होगी लेकिन होती रहे समय के कालखंड पर जो सच है उसको कहना ही पड का ठाफाक वस ऐसी जगें से जला जाए परमातम की इच्छाय से ही जा सकता है को एक व्यक्ति कि जहां से सब तरफ सुचिता हों कि अच्छा ही है वो किसी वेक्षश च्विश्य में हो चाहे वह मीडिया में हो चाहे वह डॉक्टर हो चाहे वह कुछ भी हो और जो नहीं है उसको भी शिनक्त करने का वक्त है ये, इस समय आपको बहुत सरी चीजों को सिखा कर जाएगा, अगें दिपाली के प्रशन से हम प्रतक नहूं, उसका प्रशन था कि आध्यात्मिक व्यक्ति कौन है, जो व्यक्ति की हिर्दय में करोणा का भाव है, जो व्यक्ति दूसरों के दुखों से दुखी है, जो व्यक्ति दूसरों के सुखों से प्रसन्चित है, जो व्यक्ति दूसरों की प्रसनता को बढ़ाना चाहता है, जो व्यक्ति अपने साथ सा दूसरों के दुखों का समधन कर जो व्यक्ति अपने पडोसी के घर में बुजे हुए चूले को देख करके दुखी है और सोचता है कि उसके घर में चूला क्यों नहीं जला या मैं उसमें क्या मदद कर सकता हूं कि वो मेरा पडोसी भी आनंद पूर्वग रात में नीद ले सके वो व्यक्तियाध्यात्मिक है जीवन में जितनी भी चीजों का प्रचार सुचिता से जुड़ा है जिन भी चीजों का प्रभाव आपके जीवन में अच्छाईयों से सन्निहित है वो सभी चीजें अध्यात्म के क्षेणी में आती हैं अध्यात्म के क्षेत्र के अंतरगत आती हैं और जो व्यक्ति इन च जो को आत्मसात करता है वो आध्यात्मिक है जो प्रकृति के प्रति समर्पित है वो आध्यात्मिक है जो प्रकृति के द्वारा बनाए गए प्रतियक अव्यव के प्रति समर्पित है संजीदा है संवेधन शील है चिंतित है और जवाब दे है वो भी आध्यात्मिक है और जो परिश्क्रत शरूप है कि आप सोचें कि एक तो सोना और उस सोने में भी प्योर्टी वह फोर नाइन का हो जाए वह 24 करेट का सुप्रीम पोजिशन में हो वो फिर उसको आप अध्यात्मिक मुल्यों में रख सकते हैं तो यह जो आवान पूरे देश में हुआ नरेंद्र मोदी जी के आवान पर जो पूरे देश में एक चेतना की लहर दोड़ी यह आध्यात्मिक व्यक्ति नरेंद्र मोदी हैं तो यह चेतना का संचार हो सका आध्यात्मिक व्यक्ति नरेंद्र मोदी हैं तो वो सब के दुख दर्द को समझ सके आध्यात्मिक व्यक्ति स स्वेते इसफोर्थ ही सभाविक रूप से ही दूर द्रस्टा होता है, बहुर दूरन देशी के साथ चलता है, जो ओवर कॉन्ट्फिएंट थे, जर्मनी का ये दावा था कि जब भी कोई बिमारी, जब भी कोई बैक्टिरिया दुनिया में कहीं भी जम लेता है, उसी के साथ स सम्वेदर्शी है, सभी के प्रति साहनुगूती है, और अगर इश्वर सुन सके, तो हम कहें कि आज के बाद कहीं पर भी कोई व्यक्ति इस तरह की मामारी से ना वरे, योगि व्यक्ति का जो खोना है, उसका कोई भरपाई कभी किसी रूप में कोई भी नहीं कर सकता है, ले किस तरह से बात कर रहे हैं, जिस दवाई को लेकरके, वो हमारा उपास उढाते थे, कि गरीब देश, गरीबों के गरीब दवाईः, मलेरिया वाले लोग, मलेक कलोरोक वीन खाने वाले लोग, इतनी कड़वी दवाई खाने वाले लोग, ये लियन हिन, अफ्रिकयं, भारत ये और ये साउथिस्ट अफ एशिया के लोग अधिकी वोई क्लोरोक्वीन आपके काम आई है कुछ पता नहीं चलता कौन सी दवाई कौन सा सूत्र कौन सी दुआ जीवन में कहां पर किस रूप में आपके काम आजाए ये बहुत प्राणी कहवत है कि कहीं का पुन्य कहीं का तारे और कहीं का पाप कहीं जाम आ रहे तो पता नहीं आप कहां कोई पुन्य का कारे करते हैं तो वहाँ फिर आपको एक मसीह के रूप में आप स्थापिद होते हैं तो ये नरंद्र-मोदी के अंगर अध्यात्मिक्ता थी जिस वजह सी इसको भाप पाए और अभी वे भा देवा और सहयोग के साथ हाथ बटाएं उनके साथ जुट एक जुट हो करके काम करें चुकि अगर लापरवाहियां करेंगे तो जिस छोटे से हम लोगडाउन से परिशान हैं दो हफते तीर हफते के लोगडाउन से परिशान हैं इसे यह खोले जाने में बड़ी दिक्कत तो फिर तो सभाविक रूप से बंद करना होगा और बंदी आपको पसंद नहीं है तो इसको एक संकल्प के रूप में एक निश्चित अवधी के दवाई के रूप में ले करके आप पूरे देश को मुक्त करें इस रोग से इस बिमारी से और आगे के लिए भी सचेत रहें अध्यात्मिक व्यक्ति सभी के कल्यान में अपना कल्यान समझता है सभी के उत्थान में अपना उत्थान समझता है वो प्रेम में होता है और प्रेम मैं भी जो प्रेम मैं है वो प्रकरती के किसी भी अव्यव के प्रती गरणा हिंसा और तिरसकार से भरा नहीं होता है वो प समस्त अभ्यों के परदी अहोभाव्यु से भरा होता है कृतिक गता से ब्हरा होता है धन्यवाद से भरा होता है शुक्राने से भरा होता है वह ईश्ट्व्रे दत्तों के पर दी स Va ॹछ॥ मजो